नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Samir Sharad Deshkar, मैं नागपुर शहर में रहता हूँ और आज देखने वाले हम hemohim की टेस्टोमनी, और वो भी पाँच टेस्टोमनी अलग-अलग विषय पे, अलग-अलग, अ, डिजीज के ऊपर में पाँच टेस्टोमनी हम देखने वाले। देखिए, hemohim, अ, एक तरह का अमृत है। आपके दवा के साथ अगर आप इसको कंज्यूम करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल फायदे होते हैं। आप इसके, अ, प्राइस के ऊपर मत जाइएगा, क्योंकि प्राइस इंडियन मार्केट के हिसाब से भले ही हाई है, लेकिन प्राइस हाई इसलिए हो जाता है क्योंकि इसको इंपोर्ट करना पड़ता है और इंपोर्ट ड्यूटीज के कारण हाई हो जाता है। लेकिन ये जो प्राइस है, इस प्राइस के अंदर भी अगर आप रोगों से फ्री हो रहे हो, आपके दवा के साथ आप ले रहे हो और रोगों से मुक्त हो रहे हो, आपका शरीर पूरा डिटॉक्सीफाई हो रहा है, आप, आपका शरीर पूरा प्योर हो रहा है, तो फिर इससे नुकसान है क्या फायदा, ये आपको सोचना होगा। लॉन्ग टर्म में सोचिएगा, शॉर्ट टर्म में मत सोचिए। अगर आप शॉर्ट टर्म में सोचोगे तो आपको पंद्रह हजार रुपये हमेशा महँगा दिखेगा, लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म में सोचोगे तो ये पंद्रह हजार रुपए कई लाखों रुपए आपके बचा सकता है। दस लाख, बीस लाख, पच्चीस लाख, पचास लाख, दो लाख, पांच लाख, द-, कितने भी। अगर बात करें बीमारी में, हमको नहीं मालूम बीमारी में कितने पैसे लग जाते हैं, तो कई लॉन्ग टर्म में आप देखोगे तो आपके लाखों रुपए ये बचाता है। ठीक है, ज़्यादा देर नहीं करते, टेस्टोमनीज देखने वाले एफबी के ऊपर आई, आई हुई टेस्टोमनी है फेसबुक के ऊपर में, इसलिए कोई वीडियो या और कोई चीज़ यहाँ अटैच नहीं करूंगा, इसके साथ में जोड़ूंगा नहीं। हाँ, लेकिन आपके प्रूफ के लिए एफबी का स्क्रीनशॉट जरूर इसके साथ अटैच करूंगा। तो पहली टेस्टोमनी है लिली की, जिनको high blood sugar की समस्या थी। इसको हाइपरग्लेसीमिया भी कहते, यानी उच्च रक्त शर्करा, यानी फास्टिंग ब्लड शुगर या ब्लड ग्लूकोज ग्रेटर देन 125 mg होता है, यानी मिलीग्राम पर डेसी, डेसी लीटर जिसको कहा जाता है। और पोस्ट मील यानी खाना खाने के दो आवर्स का बाद का ग्रेटर देन 180 mg होता है। इसका अर्थ है कि शरीर में बहुत अधिक शर्करा है, क्योंकि शरीर पर्याप्त इंसुलिन, पर्याप्त इंसुलिन की कमी है ना, इंसुलिन बना नहीं पाता। हाइपरग्लेसीमिया मधुमेह से संबंधित होता है, जिसमें उल्टी, अत्यधिक भूख, प्यास, तेज दिल की धड़कन, आंखों की समस्या और अन्य स्वास्थ्य समस्याओं का सामना कर, करना पड़ता है या अन्य स्वास्थ्य सम-, समस्याओं को जन्म भी देता है ये हाइपरग्लेसीमिया या जिसको हम बोले डायबिटीज। ठीक है, बहुत से लोगों को सेक्सुअल प्रॉब्लम भी इसके अंदर में, मेनली मैं बात करूं मेल के अंदर में देखा जाता है। ठीक है, तो पहली टेस्टोमनी है। तो लिली high blood sugar से काफी साल से परेशान थी। उन्होंने छह महीने hemohim लिया तो उनका ब्लड शुगर लेवल जो उन्होंने सोचा भी नहीं था उतना कम हो गया, यानी 8.9 से 6.3 हो गया। 8.9 ये रीडिंग आप गूगल कर लेना, आपको समझ में आएगा, मैं डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, लेकिन यूके और यूएस में 8.9 6.3 ऐसा ही लिखा जाता है। ठीक है, वे कहती हैं It is a amazing product that I restore my health with hemohim. मेरी हेल्थ मैं रिस्टोर कर रही हूँ hemohim के थ्रू। दूसरी टेस्टमनी देखने वाले हम high blood pressure and uric acid. बढ़ा हुआ सीरम यानी uric acid का रक्तचाप यानी high bloodpressure से के बीच सकारात्मक संबंध है। जैसा पति पत्नी के बीच सकारात्मक संबंध होता है, वैसे ही high bloodpressure और uric acid के अंदर में बीच में सकारात्मक संबंध होता है। अगर इस पे उपचार नहीं होता या ये कम नहीं होता, uric acid कम नहीं होता, तो बोन परमानेंट, बोन के अंदर में एक परमानेंट प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। बोन का permanent problem, heart disease, type 2 diabetes, highbloodpressure, fatty liver, इतनी सारी समस्याएं आपको खड़ी हो सकती है अगर आपका बीपी हाई है और uric acid भी आपका हाई है। तो इसकी टेस्टोमोनी है, इनका नाम है स्टीवन, जो high blood pressure and uric acid से काफी दिनों से परेशान थे। लगभग इन्होंने एक महीने से ज्यादा hemohim लेने के बाद जब टेस्ट कराया तो high blood pressure and uric acid normal हो गया था, जिससे वे काफी का साल से तो ऑलरेडी परेशान थे, लेकिन एक जब रिजल्ट देखा उन्होंने तो काफी खुश हुए और hemohim को उन्होंने best supplement माना हुआ है। तो hemohim मैं पहले भी बोल दूं कोई दवा नहीं है, लेकिन आपकी इम्यूनिटी को इन्हांस करके आपके इम्यूनिटी के थ्रू आपके रोगों को, आपके शरीर को रोगों से छुटकारा दिलाने का, दिलाने का काम hemohim करता है। ठीक है, थर्ड है arthritis के ऊपर में, यह एक इन्फ्लामेशन का समस्या है। एक, एक से ज्यादा जॉइंट्स हमारे शरीर के अंदर जितने भी जॉइंट्स होते हैं नॉर्मली घुटनों में देखी जाती है, लेकिन एक से ज्यादा जॉइंट्स में हो सकता है जिसमें pain होता है, swelling होता है, स्टिफनेस भी आ जाता है। यह प्राइमरी सिम्टम्स है arthritis के, जिसको ऑस्टियो arthritis के नाम से भी जाना जाता है। पर particularly common in the knee है। एक उम्र के बाद में नी pain आप देखते होंगे हमारे घर के जो, अ, थोड़ी सी उम्र जिनकी 40-50 के ऊपर हो गई है, 50-60 के बीच में या 60 के ऊपर हो गई, उनको चलने में दिक्कत होती है, उठने में दिक्कत होती है, सीढ़ी चढ़ने में सब चीज़ों की द-, तकलीफ होती है, क्योंकि ड्यू टू नी pain, जिसको हम arthritis कहते हैं, ये कॉमन है भारत देश के अंदर। तो भी ये समस्या हम भारत में रहते हैं, इसलिए बोलो कि हमारे घर में हम किसी, हर किसी को जो एक बुजुर्ग है उसको इस, इस समस्या से जूझते हुए देखते हैं। तो, अ, टेस्टोमनी देखते हैं। रिनीता इनका नाम है, बोन arthritis यानी नी के arthritis से ये परेशान थी, वे चल भी नहीं सकती थी और सीढ़ी भी चढ़ उतर नहीं सकती थी, बैठ भी नहीं सकती थी। 3 हफ्ते hemohim लेने के बाद में वो बैठ सक रही थी, सीढ़ी चढ़ पा रही थी, सीढ़ी उतर पा रही थी, इनको जो pain हो रहा था उसके अंदर भी कमी आई थी। वह कहती है it is a fantastic product for me. वो कहती है कि hemohim is a fantastic product for me. अभी तक मार्केट के मैं इतनी सारी दवा ले रहा हूँ, ले, ले रही हूँ तो भी मेरे को उससे रिलीफ नहीं मिला, लेकिन hemohim से मुझे इसके ऊपर रिलीफ मिलना चाहूँ चालू हो गया। चौथी है neck swelling के ऊपर में। neck swelling यानी बड़े हुए लिम्फ नोड्स, आप भी देखते होंगे बहुत से लोगों के ऐसे बड़े हुए हो जाते हैं, नेक्स्ट बढ़ जाते हैं। ठीक है, यह आमतौर पर बैक्टीरिया, वायरल संक्रमण, cancer या अन्य दुर्लभ कारणों के कारण होता है। जबड़े के नीचे के जो लार ग्रंथियों में सूजन, संक्रमण, यह cancer के कारण भी हो सकता है, जरूरी नहीं है cancer ही हो। तो टेस्टोमनी देखते हैं। इनका नाम है अंकल ए डब्ल्यू। इनको लंबे समय से गर्दन में सूजन और लाली से परेशान थे। एक तरह से लाली होती थी और गर्दन में सूजन थी। इनके डॉक्टर ने बोला अत्यधिक शरीर इनका गर्म होने के कारण यह समस्या आपको हुई है, आपका स-, शरीर बहुत ज़्यादा गर्म है इसलिए आपको ये समस्या से गुजरना पड़ रहा है। इसलिए अंकल ए डब्ल्यू ने ज़्यादा ठंडा खाना चालू किया, जिसके कारण उनके पैरों की ताकत कम हो गई। हद से ज़्यादा ठंडा खाना चालू किया। जो भी चीज़ उनको ठंडी मिलती थी तो ठंडी कंज्यूम करते थे। उनको ऐसा लगता था कि ठंडा खाने से मेरे शरीर की गर्मी कम होंगी, लेकिन एक गलत सोच है, आप भी जानते हैं बर्फ भले ही बाहर से ठंडा लगता है लेकिन वो गर्म होता है, ठीक है, ये आप भी जानते हैं। इनके भतीजे ने इनकी यह स्थिति देखकर उनको कुछ hemohim के पाउचेस फ्री में दिए। अंकल ए डब्ल्यू यह लेना नहीं चाहते थे, तैयार नहीं थे, क्योंकि hemohim एक गर्म पदार्थ था, उनको मालूम था। लेकिन फिर भी अंकल ए डब्ल्यू ने इसको लेने का फैसला किया, क्योंकि उनके सामने और कोई विकल्प ही नहीं था और कोई चारा ही नहीं था, क्योंकि ठंडा लेने से भी उनकी समस्या बढ़ रही थी, घट नहीं रही थी। साथ में और पैरों की भी समस्या उनके पास खड़ी हो गई थी। सिर्फ चार दिन, सिर्फ चार दिन, दिन में दो बार hemohim लेने से उनको आश्चर्यजनक रूप से उनके गर्दन की सूजन और लाली में कमी आई। इतने दिन से इलाज कर रहे थे, इतने दिन से परेशान थे, डॉक्टर ने इनको बोला कि आपका शरीर गर्म है करके आपको इस समस्या का सामना कर, करना पड़ रहा है। इनके भतीजे ने इनको hemohim के कुछ पाउच दिए। चार दिन सिर्फ इन्होंने दिन में दो बार hemohim लेने से उनकी जो गर्दन की सूजन थी, गर्दन की लाली थी, जो दर्द था, उसमें कमी आ गई और ये कमी इन्होंने कंटिन्यू लेना चालू किया और ये कमी इनकी पूरी तरह से खत्म हो गई। वैसे तो इनका कहना है कि चार पांच दिन के अंदर ही, छह दिन के अंदर ही इनकी पूरी तरह से सूजन उतर गई थी, पूरी तरह से लाली भी खत्म हो गई थी, फिर भी इन्होंने कंटिन्यू इसको लेना चालू किया। तो इस तरह का अमेजिंग प्रोडक्ट्स है hemohim. उसके बाद देखते हैं हम पांचवी टेस्टोमनी है शोल्डर में की। यह physical discomfort of the shoulder होता है, इंक्लूडिंग जॉइंट इटसेल्फ। हमारे जो जॉइंट होते हैं उसके अंदर भी हो सकता है, मसल्स, टेंडन्स एंड लिगामेंट्स जो जॉइंट को सपोर्ट करते हैं। ये जो जितने भी पार्ट बा-, बातें मैंने अभी आपको बताया सब हमारे जॉइंट को सपोर्ट करते हैं। इनमें कोई इश्यू हो गया तो हमको जॉइंट पेन होता है, उसके कारण ही हमको जॉइंट पेन होता है। कंधे के दर्द में ऐसे कारण भी हो सकते हैं जो अंतर्निहित बीमारी के वजह से नहीं हो सकते। कंधे का अतिप्रयोग, मोच, स्ट्रेन या करवट पे सोना। अभी जो मैंने आपको प्रॉब्लम बताया पहले वाले, हो सकता है कभी आप कोई कंधे के ऊपर में ज़्यादा जोर दे के सो, सो लिए, बहुत ज़्यादा एक कंधे से काम कर लिए, मोच आ गया, स्ट्रेन आ गया, जिसके कारण भी कंधे में दर्द होता है। तो देखते हैं टेस्टोमनी। होंग सियोंग, इनका नाम है जिनकी टेस्टोमनी मैं आपको बता रहा हूं। वे shoulder pain से सफर कर रहे थे जब से वे ट्रिप से वापस आए थे। हो सकता है ट्रिप में बहुत ज़्यादा ड्राइविंग हुआ होगा या ट्रैकिंग किया होगा तो एक हाथ के ऊपर में बहुत ज़्यादा जोर आया, इसके कारण उनका shoulder pain हो रहा था। जब वे डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर ने उनको सिर्फ पेन किलर लिख कर दी और हॉन्ग हॉकिंग को पेन किलर नहीं लेना था, उनको पसंद नहीं था पेन किलर लेना। तो वे चाइनीज डॉक्टर के पास गए, उन्होंने एक्यूपेंचर ट्रीटमेंट चालू किया। आप जानते हैं एक्यूपेंचर ट्रीटमेंट ये चाइनीज लोग ही करते हैं, तो उन्होंने एक्यूपेंचर ट्रीटमेंट चालू किया पर वे ठीक नहीं हो पा रहे थे। फिर उनको किसी ने hemohim के बारे में बताया, उन्होंने hemohim लेना चालू किया। रोजाना दो पैक एक महीना hemohim लेने के बाद में उनका शोल्डर का दर्द पूरी तरह से गायब हो गया। समझिए आप बात को कि शोल्डर का जो अ, pain होता है, अगर आपको फ्रोजन शोल्डर है, फ्रोजन शोल्डर पे बहुत सारी चीजें आप करते हो। मैं भी फ्रोजन शोल्डर से काफी दिन से परेशान था जब, लेकिन स्टार्टिंग स्टार्टिंग में जब मैंने hemohim लिया, जब इंडिया में लॉन्च भी नहीं हुआ था, मैंने कोरिया से मंगाया था, तो कब मेरा शोल्डर पे शोल्डर यानी फ्रोजन शोल्डर निकल गया मेरे को खुद को भी पता नहीं चला। तो ये टेस्टोमनी मैं भी नहीं बना पाया। नहीं तो मेरा हाथ जो है ना, ये हाथ जो है राइट हैंड, ये सिर्फ इतना ही उठता था, इतना ही उठता था, इसके ऊपर ऐसा जाता नहीं था। तो मेरा ये shoulder pain, फ्रोजन शोल्डर का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया था hemohim से। हाँ, लगभग महीना भर मेरे को भी लेना पड़ा था hemohim उस पीरियड में। तो इस तरह के अमेजिंग रिजल्ट्स हैं hemohim के। तो पैसे को मत देखिए, शॉर्ट टर्म में आपको पैसा डेफिनेटली कॉस्टली लगने वाला है। अगर आप देखोगे कि महीने भर की कॉस्ट आप निकालोगे पंद्रह हजार रुपए, तो महीने भर की कॉस्ट आपको महंगी लगने वाली है। चार महीने लेना बोलती कंपनी, बॉक्स के ऊपर लिखा है तो साठ हजार रुपए होते। लेकिन ये साठ हजार अगर आज आप चार महीने के लिए खर्चा करते हो तो आपके शरीर के अंदर में एक नए चेंजेस आते हैं, नया बदलाव आता है। और ये बदलाव आपको आने वाले दिनों के अंदर में, लॉन्ग टर्म के अंदर में जो लाखों रुपए आपके सेहत पे खर्चा करने वाले आप, उससे आपको बचाते हैं, डेफिनेटली उससे आपको बचाते। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि hemohim कोई दवा है। hemohim एक प्रकार का इम्यून बूस्टर है और आपकी इम्यूनिटी से ही आपको ये ठीक करता है। तो जिस किसी को भी सबसे पहले ना तो आपको एक सब्सक्राइब और बेल आइकॉन दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, ताकि नए नए तरह के जितने भी नए वीडियोस मैं अपलोड करूंगा उसके नोटिफिकेशन पहले आपके पास आए। और सब्सक्राइब करने से आप हकदार बनते हो कि सबसे पहले उस वीडियो को आप देख पाए, ठीक है। उसके बाद जिस किसी को भी hemohim या atomy का अन्य कोई प्रोडक्ट चाहिए तो डिटेल्स पूरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर में डिटेल्स में मोबाइल नंबर से लेके मेरे जितने भी सोशल मीडिया कॉन्टैक्ट्स है सभी वहाँ लिखे हुए, आप कहीं से भी मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये भी कहूँगा कि इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि इसी तरह की नई नई जानकारी मैं आपके पास लेकर आ पाऊँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।